नमस्जार, मेरा नाम ही रिंखियम और आप देखेंच मेरा चनल अगजकाओ टोपिक जो है केरेज्वे रोड का वह इंपोरतेंट टोपिक जो पूरा वहिकल्ट का लॉडटकरी करता है जिसको हम केरेज्वे कहते है। इस वीडियो में हम carriageway की definition, उसके objectives, उसके types और उसके width एसके बारे में discussion करेंगे, एक चीज दोस्तों मैं आपसे request करना चाहता हूँ, आप carriageway के पारे में पूरी जानकार या आपको चाहिए, तो इसके पूरा वीडियो लाश्ट तक देखना, मैं नहीं चाहता है आपका कोई भ के बारे में अच्छे से बठा दी जाएगी तो प्लीज वीडियो को पूरा देखें चलिए स्टार्ट करते हैं तो कैरीजवे की डेफिनेशन की अगर हम बात करें तो काफी सिंपल सी डेफिनेशन है फ्रेंट्स काफी असानी से आपको याद हो जाएगी पॉर्शन ओफ दा रोड विची रिजर्वड फॉर दा विकुलर ट्रेफिक इस कोल्ड एज कैरीजवे और सिंपल सी भाशा में अगर बात करें तो रोड का वो पॉर्शन जो विकल्स का लोड कैरी करता है उसको हम कैरीजवे कहते हैं याद रखने के लिए आपको कुछ नही कैरीजवे का नाम से आप अंदाजा में सप्क एक्षा किजिए करने वाला वे क्या खेलाता है के रेखने किज्थ सीजों करने वाला वीकल्स कौ तो जो रास्ता वे करता है उसे हम करीजवे कहते हैं तो डेफिनेशन आप सबको याद होगी होगीrien वढ़ते हैं अब्जेक्टिव्स के उपर, अब्जेक्टिव्स तो हम सब लोगों को पता है, कितने आसान है, कैरिजवे अगर नहीं होगा, तो एक वहिकल एक स्थान से दुसरे स्थान तक नहीं जा पाएगा, दूसरा एक स्मूध सर्फेस नहीं मिलेगी वहिकल को मूव करने के लिए, तो वहिकल को एक स्मूध सर्फेस मिलती है, दूसरा फैसिलिटेट करता है कैरिजवे एक वहिकल को तो मूव फ्रो वन प्लेस तो अदर प्लेस, तो यह उब्जेक्टिव्स हैं कुछ एक, और अब देला जरारी सिंगल लें, डाइबल लें, सिंगल, कैरिजवे डबल कैरिजवे एक चीज आप ध्यान रखे आर लेयन और कैरिजवेई है , मैं आपको पहले थोड़ा साます था करता हैन्स के बारे में कि अगरें बात करें लेन की लेन का वह पोर्शन होता है, वह स्ट्रिप होती है जो वहिकल्स को एक लाइन में मुव करवाती है, वह कैरीजवे का ही एक हिस्सा है तो सबसे पहले जो हमारा टाइप है केरीजवे का वो है वन लेन केरीजवे जिसकी विट एस पर IRC 3.75 बताए गई है वैसे इसकी विट 3.8 मिटर हम ले सकते हैं फ्रेंड्स बट एस पर IRC 3.75 परमिसिबल है अब क्वेश्चन यह उठता है 3.75 ही क्यों चार मिटर क्यों नहीं 3.5 मिटर क्यों नहीं जब हम शोचते हैं कारीजवे की विट कैसे डिसाइड की जाती है तो मन में एक आईडिया आता है कि शायद में विटर्ट के अकोरडिंग ही यह डिसाइन की जाती है और यह बात सही है जो में मैक्सिमम विटर्थ है वह हमारी है 2.44 मिटर्ष इसका मतलब क्या है जो सबसे चोड़ा वहिकल है उसकी विट्थ कितनी है ज्यादा तर 2.44 उससे ज्यादा नहीं है तो 2.44 होगी वहिकल की विट्थ और सिंगल लेन अगर सिंगल लेन कैरिज वेगी अगर मैं बात करूं तो दोना तरफ हमें 0.68 मीटर्स क्लेरेंस चाहिए होता है और आप इनको अगर प्लस करेंगे तो आपको 3.8 मीटर ही मिलेगा तो सिंगल लेन कैरिज वेए की वेट्थ 3.8 मीटर क्यों होती है आई होप आपको समझ में आ गया होगा सिंगल लेन कैरिज वे जिसकी विट्थ काफी कम होती है वो मेली विलेज रोड्स होते हैं जहां पर ट्रैफिक की टेंडेंसी बहुत कम होती है ट्रैफिक फुलो बहुत ही कम होता है लो ट्रैफिक रोड्स होते हैं सिंगल लेन कैरिज वे और चलिए बात करते हैं डबल ले लेन की 3.75 है तो डबल लेन की 7.5 मिटर क्यों नहीं है उठना भी चाहिए और डाउट क्लियर करेंगे आज आपका हरे देखी फ्रेंड्स आपने जूम कर लिया होगा कि ठीक है 2.44 मिटर एक वहिकल की विड्थ हो गई इधर भी एक वहिकल चल रहा है सेकिंड लेन में भी तो दोनों को प्लस कर देंगे तो 7.5 मिटर आना चाहिए लेकिन ऐसा नहीं है आप यह देखिए जब हम यह इस लेन को आपस में अगल भगल रखेंगे तो यह हिस्सा तो कॉमन आ जाएगा ना मारे दोनों लेन्स का तो 0.68 और 0.68 इतनी क्लेरेंस हमें नहीं चाहिए होती है जो हम यह बीच की बात करते हैं अगर हम बीच की बात करें दो विकल्स के बीच में क्लेरेंस हमें कितना चाहिए है तो वह होता है 1.06 मीटर इसमें 0.68 नहीं होता है इसमें कितना होता है 0.53 मीटर तो चलिए calculate कर लेते हैं 0.53 यह clearance उसके बाद वहिकल 2.44 उसके बाद वहिकल के बीच की clearance 1.06 उसके बाद दोबारा से वहिकल की width 2.44 और प्लस 0.53 चलिए इसको हम add कर लेते हैं इसका कितना बनेगा टोटल जी हाँ 7 मीटर ही बन रहा है चेक कीजिए अब बताईए अब तो double lane carriageway की width कितनी है 7 मीटर जैसा कि आपने देखा हमने calculate भी किया अब यह तो था double lane carriageway जहां पे curve stone fixed नहीं है तीसरे case में क्या है जहां पे curve stone fixed है वहां पे carriageway आधा मीटर extra लेके हम चलते हैं means 7.5 मीटर हम carriageway की width लेंगे जहां पे curve stone fixed है क्यूं लेंगे क्यूंकि जब हम बात करें बिना curve stone वाले carriageway की तो road shoulder का margin उन्हें मिल जाता है emergency cases में vehicles उस पे pull out करके emergency lane के तोर पे shoulder को यूज कर सकता है कि कर स्टों जहां पे fix होते हैं उसको हम emergency lane के तोर पे कैसे भी यूज नहीं कर सकते वह clear way ही होता है जहां पे curve stone लगे होते हैं two way carriageway में लेकिन फिर भी 0.5 मीटर हम लोग factor of safety लेके उसको extra लेके चलते हैं तो single lane carriageway double lane carriageway without curve साथ मीटर with curve साड़े साथ मीटर चलिए आगे हम बात करते हैं intermediate carriageway आयोप आपको सब लोगों को यह diagram दिख रहा होगा तो intermediate carriageway क्या होता है इसकी carriageway की width साड़े पांच मीटर होती है यह कहां पर यूज किया जाता है मेली जहां पर traffic लो होता है मेली other district roads के तोर पे intermediate carriageway को यूज किया जाता है साड़े पांच मीटर इसका carriageway की width होती है आगे हम बात करते हैं multi-lane carriageway की देखिए multi-lane carriageway में ज्यादा कुछ सोचने वाली बात नहीं है हर एक lane के हिसाब से 3.5 meter add कर सकते हैं जैसे 4 lane अगर single carriageway है तो total carriageway की width कितनी होगी 3.5 into 4 14 meters तो ये थे friends कुछ एक उधारन single carriageway के अब अगर बात करें double carriageway की double carriageway क्या होता है एक carriageway में काभी सारी lanes होती है वो तो आपको पता चल गया single भी हो सकती है double भी हो सकती है triple भी हो सकती है चार lanes भी हो सकती है एक चीज में आपको बताना भूल गया single carriageway में opposite direction में जो vehicles move करते हैं जरूरी नहीं कि वो divide किये जाए या separate किये जाए hard variation या एक median के द्वारा ही कई बार क्या होता है सिर्फिक road marking ही divider का का काम करती है और हम एक single carriageway को four lane carriageway बना सकते है कि इस direction की बात करें तो दो लेंज में वीकल इस direction मूब करेंगे और दो लेंज में वीकल इस direction मूब करेंगे जबकि यहां पर कोई भी median नहीं है कोई भी hard variation नहीं है लेकिन सिर्फों सिर्फ road marking है उसको ही median के तोर पे हम treat करते हैं लेकिन यह double carriageway हम नहीं कह सकते यह single carriageway ही है क्योंकि यह divided नहीं है अगर road marking की बजाए यहां पर median होता या फिर hard variation होती तब इसको हम dual carriageway कह सकते हैं तो single or dual carriageway में फर्क सिर्फ इतना सा ही है friends single carriageway सिर्फ एक carriageway होता है जिसको divide किया जाता है लेंज के अंदर और even उसको divide कर सकते हैं opposite directions वीकन को move कराने के लिए with the road markings only और dual carriageway के अगर बात करें तो वो दो carriageway होते हैं एक सीदी सी बात आपको मैंड में बैठा लेनी है तो carriageway ही double carriageway कहलाता है dual carriageway कहलाता है और अगर carriageway को markings के द्वारा ही अलग किया गया है opposite direction में move करने वाले vehicles के लिए तो वो single carriageway ही होता है तो चलिए quick revision ले ले लेते हैं जो भी points हमने discuss किये जो भी types हमने discuss किये carriageway के सबसे पहले हमने discuss किया single lane carriageway जिसकी width हमने discuss की थी 3.8 meters और 3.75 meters as per IRC जो कि permissible है होना इतना चाहिए कैसे आई 3.8 meter 2.44 vehicles की चोड़ाई और अब दोन तरफ clearance 0.68 add करेंगे 3.8 meter हमारी carriageway की width आ जाएगी I hope यह clear हो चुगा है आपको दूसरा है हमारा double lane carriageway इसकी width थी 7 meter find out कैसे की थी हमने width 7 meter यह तो दो वेहिकल के बीच की clearance उसके बाद वेहिकल 2.44 इस साइड भी वेहिकल 2.44 साइड क्लेरेंस 0.53 इधर भी साइड क्लेरेंस 0.53 add करेंगे 7 meter will get dual lane carriageway width और एक चीज़ और हमने discuss की थी जहां पर कर्प्स्टोन लगे होंगे वहां पर हाफ मीटर हम एक्स्रा लेके चलते हैं इन केस ऑफ कर्प्स्टोन double lane carriageway width will be 7.5 meter clear है अब आगे बढ़ते हैं intermediate carriageway जिसकी चोडाई carriageway की कितनी होती है 5.5 meters use कहां पर कह जाता है other district roads के तोर पर इसको use करते हैं जहां पर traffic का flow medium होता है या low होता है I hope यह भी आपको clear है बात करते हैं multi lane की multi lane के अगर बात करें तो हर lane का 3.5 meter हमें मोटा मोटा पकड़के चल लेना है 4 lane है तो 4 into 3.5 6 lane है तो 6 into 3.5 वो हम calculate कर लेंगे easily ले लास्ट है dual carriageway dual carriageway क्या होता है friends जहां दो carriageway हो और जो किसी hard variation के द्वारा separate किया गया हो carriageway को वो होता है dual carriageway एक case में simple marking के द्वारा भी हम road को divide कर देते हैं लेकिन वो dual carriageway हम नहीं कह सकते उसको वो single carriageway होता है जहां पे hard variation हो hard median provide किया गया हो उस case को हम dual carriageway कह सकते हैं तो 5th point भी clear है कोई भी doubt आपको carriageway को लेके है तो आप comments में please मुझसे पूछे friends और अगर आप channel पे नए है तो प्लीज subscribe करें और like बटन दबाएं आपके लाइक से ही हमें motivational मिलते है और अस्टेशी वीडियोज बनाने की तो friends thank you ये वीडियो देखने के लिए आगे आने वाली वीडियो में हम discuss करेंगे road shoulder के बारे में उसका design उसकी width different different terrans के लिए different different places के लिए हिली एरियाज में plain एरियाज में सब कोश हम discuss करेंगे एक एक चीज आपके mind में बठाई जाएगी तो उसके लिए मेरे चैनल पर बने रहिए और सब्सक्राइब कीजिए thank you झाल जाएग्जट झाल